उत्तराखंड में कोरोना के आंकड़े भले ही पहले के मुकाबले कम हो गए हो, लेकिन कोरोना अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। अन्य राज्यों में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए आज से देहरादून रेलवे स्टेशन, जौलीग्रांट एयरपोर्ट और उत्तराखंड की सीमाओं पर रेंडम कोरोना टेस्टिंग शुरू हो गई है। पांच राज्यों से आने वाले लोगों पर खास नजर रखी जाएगी। उनमें महाराष्ट्र, गुजरात, केरल, मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ शामिल है। इन पांच राज्यों से आने वाले लोगों की रेंडम जांच की जाएगी। स्वास्थ्य महानिदेशक डॉक्टर अमिता उप्रेती का कहना है कि कोविड-19 गाइडलाइन का सख्ती से पालन किया जाएगा।
गाइडलाइंस बिल्कुल वैसी ही हैं, अभी किसी प्रकार की ढिलाई बिल्कुल नहीं है। मास्क बिल्कुल पहनना है, सबको स्ट्रिक्टली पहनना है, सैनिटाइजेशन करना ही करना है। हमारे द्वारा ये कहा गया है कि स्ट्रिक्टली उनको फॉलो वो देखना है, चेक करना है, कोई भी ऐसा इन्फेक्टेड केस हमारे राज्य के अंदर नहीं आना चाहिए और हम बिल्कुल स्ट्रिक्ट सुपरविजन कर रहे हैं।
वहीं प्रदेश में बीते 24 घंटे में एक कोरोना मरीज की मौत हुई और चौवन नए संक्रमित मामले मिले हैं। कुल संक्रमितों की संख्या छियानवे हजार सात सौ तिहत्तर हो गई है, जबकि आज 38 मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेजा गया है। वर्तमान में 423 सक्रिय मरीजों का इलाज चल रहा है। आज सात जिलों में कोरोना संक्रमण का नया मामला नहीं मिला है। आज प्रदेश में अट्ठानवे सत्रों में तीन हजार नौ सौ बयासी लोगों का टीकाकरण किया गया। अब तक कुल 12,021 लोगों को टीके की दूसरी खुराक दी जा चुकी है।